प्यारे विद्यार्थियों, आपका स्वागत, अभिनंदन, आज की इस क्लास में पूने हाजिर हैं, आज हम पढ़ेंगे, एलगी का नेक्स्ट टॉपिक, जो की कल जहां पर हमने छोड़ा था, उससे आगे हम यहां पर सुरू करेंगे, तो विद्यार्थियों, उमीद करता हूँ कि आपको हमारे वीडियो, हमारी क्लास पसंदारी होगी, और उमीद करता हूँ कि हम जो जो आगे बढ़ रहे हैं, तो आप भी साथ घर पे स्टेड़ी कर रहे हैं, तो आप पढ़ते रहें, प्यारे विद्यार्थियों, सभी को नम औरश्कार, गुट मॉनिग आप लगातार हमसे जूडे रहें, गुट मॉनिग सभी को, आज हम प्यारे कद्यार्थी हो चर्चा करेंगे, एल्गी, अथ्वा, सेवाल के जनन की, रिप्रोडक्षन, सेवालों में जनन कैसे होता है, रिप्रोडक्षन कैसे होता है, उसके साथ चर्चा करेंगे तो आप हमारे साथ यूँ ही बने रहें और इसी तरीके से हम आपको वन बाई बन करके और मैं आपको इसके बारे में बताता रहूँगा आपको स्क्रीन नज़र आ रहा होगा आप वीडियो को लाइक करें और कमेंट बॉक्स में कमेंट करें कि आपको स्क्रीन नज़र आ रहा है सभी को जी तो मैं बात कर रहा था एलगी के रिप्रोडक्शन की तो रिप्रोडक्शन की हम बात करें तो रिप्रोडक्शन जो है वो सेवालों में तीन प्रकार से होता है तीन प्रकार से reproduction होता है, पहला vegetative, दूसरा asexual और तीसरा sexual, यानि vegetative हिंदी में हम इसको कहेंगे, काईक जरन, asexual, ऐलेंगिक जरन और sexual, लेंगिक जरन तीनों method से हमारे सेवालों में reproduction होता है, vegetative, asexual और sexual, अब one by one हम इसकी method की study करेंगे कि किस परकार हमारा जो एल्गी है वो reproduction करता है, एल्गी में reproduction किस परकार होता है, तो सबसे पहले अगर हम बात करें, मैं जैसा पताया, vegetative, काईक जरन, asexual, एलेंग एक जरन और sexual, लेंग एक जरन, अब basically इसमें difference क्या होता है, vegetative reproduction जो होता है, काईक जरन, उसमें कोई सरंचना नहीं बनती है विशे, सरंचना किसी भी form में plant या plant का कोई part उससे अलग होता है, और नया plant बना देता है, नया plant बना देता है, asexual में, asexual gamits वो बनते हैं, sports बनते हैं, और वो sports बनने के बाद नया plant बनाते हैं, और sexual में, लेंगिक में, दो नर और मादा भाग लेते हैं, और लेंगिक जनन होता है, अब हम सबसे पहले यहाँ पे चार्ट आपको नजर आ रहा होगा, कि reproduction जो है, वो algae में किस-किस method से होता है, algae में, तो आप देख सकते हैं, यहाँ पे, vegetative reproduction हो रहा है, vegetative यानि काईक जनन, किन-किन method से होता है, मैं पूरा detail में आपके साथ करूँगा, fragmentation, यानि टुकडों में तूड़ जाना, fission, kosika का दो भागों में तूड़ जाना, echinids, एक सरंसना बनती है, उसमें echinids, उनको बोलते हैं, tubers कारा में बनते हैं, विसेश रंसना होर्मोगोनिया जो है, वो ओसिलेटोरिया में बनते हैं, और adventitious थेलाई वो भी बनते हैं, उसी प्रकार अगर हम asexual, ailingic जनन की बात करें, asexual या ailingic जनन की बात करें, तो asexual में आप यहाँ पे देख सकते हैं, चल भी जानूं, juice sports से होता है, sin juice sports से होता है, वो चेरिया में होता है, ailingic जनन के प्रकार होते हैं, इसी प्रकार अगर हम बात करें, sexual reproduction की, तो sexual reproduction जो लेंगिक जनन है, वो तीन मेथड से होता है, isogamy, anisogamy और ugamy, अगर आपको किसी प्रकार की कोई समस्या हो, तो आप message में message डालते रहेगा, ताकि मुझे वो दिखता रहेगा, और मैं आपके साथ, वो चीज, share करता रहूँगा, अब सबसे पहले हम देखते हैं, यहाँ पर vegetative या काईक जनन, वेजिटेटिव या काईक जनन, तो उसमें आप यहाँ पर देखिए, अब मेरे ख्याल में clear होगी आपको श्क्रीम, जो vegetative और काईक जनन है, वो सबसे पहले fission, fission इसमें होता है, आप यहाँ पर देख सकते हैं, कि एक कोशिका से दो कोशिकाएं बन जाती है, बिना किसी विशेश रंचना के, तो इसे हम fission या द्वीखंडन कहते हैं, द्वीखंडन एक कोशिका से दो कोशिकाएं बन जाती है, एक कोशिका से दो कोशिकाएं बन जाती है, तो इसे fission कहा जाता है, उसके बाद अगर हम देखें तो fragmentation fragmentation में क्या होता है कि जो filament है वो किसी भी बाईये कारण कारण जैसे animal grazing करते हैं fish जो है मचलिया feeding करती है उसके कारण उसके filament तूट जाते हैं filament तूट जाते हैं और प्रतेक filament नया plant बना लेता है प्रतेक filament नया plant बना लेता है इसे कहते हैं खंडन कूटना खंड रित हो जाना और प्रतेक खंड नया plant बना लेता है तो इसे हम खंडन कहते हैं इसे हम खंडन कहते हैं tubers tubers में क्या होता है कि कारा में बनते हैं ये इसमें एक outgrowth बनती है गोलाकार आउटग्रोथ बनती है जो कि स्टार्स रिच होती है और स्टार्स रिच ये सरंशना बाद में प्लांट पोड़ी से अलग होकर नया प्लांट बना लेती है इसे हम ट्यूबर कहते हैं जो कि कारा में बनती है तो कारा में बनती है बलबिल्स ये भी कारा में बनते है ये भी गोलाकार छोड़ छोड़ी सरंशना होती है इसे बलबिल्स कहा जाता है और ये बलबिल्स भी प्लांट पोड़ी से अलग होकर नया प्लांट बना लेती है ये भी कारा में जो कारा हमारी अलगी है उसमें इसको report किया गया है बलबिल तो यह vegetative reproduction या kait genan के कुछ प्रकार है उसके बाद hormogonia यह बहुत important है आपके कई बार exam में इसका प्रशन आता है कई बार exam में इसका प्रशन आता है कि hormogonia क्या होते है hormogonia और khundan जो मनें fragmentation बताया था उसमें बस इतना ही डिफ्रेंस है कि fragmentation या खंडंग तो भधे कारक के कारण होता है और hormogonia आंत्रिक कारकों के कारण होता है इसमें क्या होता है जो filament होता है उसके बीच की कुछ कोशिकाएं नस्ठ हो जाती है और नस्ठ होने के बाद वो filament जहां से नस्ठ होती वहां से तूट जाता ह इसका best example ओसी लेटोरिया में हम देखते हैं यहाँ पर आप देख सकते हैं इसे डाइग्राम में कि बीच की कोशिकाए नश्ट होने के कारण नेक्रीडियम बनता है इसके बोलते हैं नेक्रीडियम नेक्रीडियम बनता है और यह नेक्रीडियम जो है वह है वहाँ से filament तूट है और अब इस तूटेवे पार्ट को होर्मोगोनिया कहा जाता है इस तूटेवे पार्ट को होर्मोगोनिया कहा जाता है तो यह होर्मोगोनिया ओसी लेटोरिया में बनता है आंत्रिक कुछ कोशिकाए नश्ट हो जाती है जिस पार्ट को नेक्रीडियम कहा जाता है और यह से फिलामेंट टूट जाता है और टूटावा पार्ट होर्मोगोनिया कहलाता है और यह होर्मोगोनिया बाद में डिवीजन करके और नया प्लांट बना देता है तो यह वह मारा हो गया होर्मोगोनिया बहुत इंपोर्टेंट है कई बार क्यूशन आता है वाट इस होर्मोग जाती है जाइगोट जब इसमें बनता है sexual reproduction के बाद जाइगोट बनता है तो ये protonima एक विशे structure बनती है जिसे primary protonima कहते है और ये primary protonima नए plant को बना देता है separate होने के बाद इस जाइगोट से ये separate हो जाता है और separate होकर नया प्लांट बना देता है इसे हम प्रोटोनीमा कहते हैं यह प्रोटोनीमा हो गया उसके बाद अगर हम बात करते हैं यह भी कारा में है अमाईलम स्टार amylam star star shift structure होती है और ये star shift structure जो है वो plants में बनती है और plants में बनने के बाद उससे separate हो जाती है और separate होने के बाद नया plant बना देती है तो इसे हम amylam star कहते हैं amylam star कहते हैं तो ये तो हो गया विद्यारतियो LN की काइब जनन या वेजिटिटेटीव रिप्रोडक्शन अब हम बात करते हैं A.L.A.C. जनन की A.A.C. सेक्षवल रिप्रोडक्शन ये अलग-अलग मेथर से होता है पानी की उपस्तिती है पानी की कमी है उसके अधार पर ये अलग-अलग मेथर से होता है जैसा कि आपको स्क्रीम पे नजर आ रहा है जूस्पोर, चल भी जानू एपलेनस्पोर, एचल भी जानू एकाइनीट्स को एकाइनीट्स ही कहा जाता है हिपनोस्पोर, सुसुप्ट भी जानू हिपनोस्पोर को कहा जाता है सुसुप्ट भी जानू पामेला स्टेज, यह पामेला स्टेज ही पामेला वश्ता कहते हैं, डोटर, कोलोनी, पुतրी, कोलोनी के दौरा, ओटोस्पोर, स्वय भी जाव्ग, कार्पो स्पोर को कार्पो स्पोर ही कहा जाता है, एंडोस्पोर अंता विजाणूं और एग्जोस्पोर बही विजाणूं ये इतने मेथड से इनमें एसेक्सोलिया एलेंगिक जनन होता है जूस्पोर, एपनोस्पोर, अकाइनेट, शिपनोस्पोर, पामेला स्टेज, डॉर्टर कोलोनी, ओटोस्पोर, कार्पोस्पोर, अनुकूल होती है, यानि पानी की मात्रा फूनते होती है, तब कोशिका का जीर द्रवे वाजित होकर चल विजाणूं बनाता है, इसके अंदर कसाबिकाएं होती है, और कसाबिकाओं की सायता से ये तेर सकते हैं, मूमेंट कर सकते हैं, तो ये कसाबिकाएं होती है इसके अ तब जूस्पोर्स का निर्माण होता है, कोशिका का जीर द्रवे, खंडी तोकर, छोटे-छोटे तुकड़ों में बन जाता है, और ये तुकड़े बाद में जूस्पोर्स चल विजानओं का निर्माण कर देते हैं। और इंचल विजानवों द्वारा नए प्रिस्तितिया आंसिक रूप से पर्तिकूल होने लगती, यानि पानी की मातरा कम होने लगती है, जहाँ पे जू स्पोर बन रहे होते हैं, वहाँ पर अब फ्रेजिला का निर्माण नहीं करेंगे, क्योंकि वहाँ पाने की मात्रा कम हो गई, तेर नहीं सकते, इसलिए वे क्या करेंगे, बिना फलेजिला वाले एचल बिजानू बनाते हैं, एपलेने स्पोर को बोलते हैं, एचल बिजानू, एचल बिजानू कहा जाता है, इन्हें एचल बिजानू कहा जाता है, और एचल बि जानूँ एपलेनो स्पोर उसके बाद एकाइनीट्स जो फिलामेंटस हमारी एल्गी है जैसे नौस्टॉक औसिलेटोरिया इन में बनता है उडोगोनिय में बनता है इसमें क्या होता है एक कोशिका है कोई एक सिंगल कोशिका वो अपने च्यारो और मोटी भित्ति का बना लेती है मोटी भित्ति का आवरं बना लेती है और उस मोटी भित्ति वाली कोशिका प्रतिकूल प्रस्थितियों में जब पानी समाप्त हो जाता है तो ये प्रतिकूल प्रस्थितियों को सहन करती है जैसे ही पानी मिलता है ये अकाइनीट्स वापर नया प्लांट बना लेते हैं तो ये नॉस्टोकेल्स, स्टाइगो, नीमेटेल्स इस ग्रुप में ये बनते हैं अकाइनेट्स, अकाइनेट्स के द्वारा हिपनोस्पोर ये जब कोशिका है पूरी कोशिका ही अपने च्यारो और मोटी विट्टिश का स्रावन कर लेती है सुसुप्त बिजरू और ये नील हरित सेवालों में ग्रीन एलगी जो है उसमें बनता है हरित सेवालों में और ये मोटी विट्टि का आवरन उसके चारो और स्रावित हो जाता है ये प्रतिकूल प्रिस्तितियों को कई सालों तक सहन कर सकते हैं अगर एक दो साल भी वरसात नहीं होती है तो प्रतिकूल प्रिस्तितियों को ये सहन कर सकते हैं और इनके चारों और मोटी भित्ती होती है जब भी प्रिस्तितिया अनुकूल फैबरेबल होती है पानी बरस्ता है तो ये अंकुरित होकर जर्मिनेट होकर नया प्लांट बना लेते है पामेला वस्ता कल हमने पढ़ा था इसके बारे में पामेला कोलोनी इसमें क्या है कोशिकाई विवाजन करती है पामेला एल्गी है और विभाजन करने के बाद कोशिकाएं स्लेश्म मुसिलेज के आवरंड में पड़ी रहती है मुसिलेज के आवरंड में पड़ी रहती है और वो सेपरेट नहीं होती और हमें ऐसे लगता जैसे यह पामेला एलगी है इसलिए इसको पामेला स्टेज कहा जाता है पामिला स्टेश इसको कहा जाता है डोटर कोलोनी ये आपके बहुत इंपोर्टेंट रहता है वालवोक्स में बनता है ये डोटर कोलोनी और डोटर कोलोनी में कोलोनी के अंदर नई कोलोनी बनती है कोलोनी के अंदर नई कोलोनी बनती है और नई कोलोनी बाद में जब मात्र कोलोनी नश्ट होती है तो ये छोटी-छोटी कोलोनिया सेपरेट होकर नई कोलोनी बना लेती है तो पुत्री निवे, डोटर कोलोनी को बोला जाता है पुत्री निवे, पुत्री निवे के द्वारा नए कोलोनी का निर्मान हो जाता है औ ये कुछ एक्जाम्पल्स हैं, एंडोस्पोर, एक्जोस्पोर, हिट्रोसिस्ट, इनके द्वारा, रिप्रोडक्शन, जैसा कि मैंने बताया था, अन्तय विजानू, बहिर विजानू, एकाइनेट्स, फीशन, ये सारे इसमें डिविजन के प्रकार है, जो कि एलेंगिक विज जनन, लेंगिक जनन में क्या होता है, आपको पता है, सेक्शुल रिप्रोडक्शन में, दो गैमेट्स, एक नर के दोरा बनता है, और एक मादा के दोरा बनता है, दोनों गैमेट्स, आपस में मिलकर, फ्यूजन करते हैं, और फ्यूजन करने के बाद, जाइगोड बनता है, ये लेंगिक जनन आप सभी को पता है लेकिन यहाँ पर लेंगिक जनन जो है वो तीन प्रकार से होता है आईसोगेमस सम युगमकी यानि दोनों युगमक जो नर और मादा के दोरा बनते हैं युगमक वे दोनों युगमक आकार और आकरती में समान होते हैं इसलिए इसको दूसरा है एसम युगमक एन आईसो गेमस जब मादा युगमक आकार में बड़ा होता है और मोटाइल होता है और नर युगमक आकार में छोटा होता है और गतिशील होता है यानि दोनों गतिशील होते हैं लेकिन इनमें आकार में फरक होता है और तीसरा होता है उगेमस जिस इसमें नर युगमक छोटा और गतिसील होता है मादा युगमक बड़ा और गति हिम होता है नोन मोटाइल होता है तो यह तीन प्रकार के sexual reproduction से वालों में पाए जाते हैं तो जैसा कि पहला मैंने बताया आइसोगेमस सम युगमकी सम युगमकी में क्या होता है दोनों युगमक आकार और आकरती में समान होते हैं एक यहाँ पर कई बार टर्म आ जाती है physiological anisogame इसमें क्या होता है कि देखने में तो वो दोनों समान होते हैं लेकिन नर युगमक मादा युगमक की बजाए अधिक एक्टिव होता है मादा युगमक कम एक्टिव होता है नेर युगमक ज्यादा एक्टिव होता है तो अधिक एक्टिव होता है इसलिए इसे कहा जाता है फीजियोलोजिकल एसम युगमकी फीजियोलोजिकल देखने में समान लेकिन किरियावीदी में एसमान होने के कारण तो ये आईसोगेमी जो है, वो क्लेमाइड़ो मोनास में, स्पाइरोगैरा में पाई जाती है अनाईसोगेमस, दूसरे प्रकार का जो होता है अनाईसोगेमस उसमें जैसा कि मैंने बताया, दो प्रकार के गैमिट बनते हैं जिसमें नर युगमक छोटा और गतिसील होता है, मादा युगमक आकार में बड़ा और गतिसील होता है, तो ये एनाइसो गेमि या एसम युगमकी, यानि युगमक एसमान होते हैं, जिसमें फ्यूजन करने वाले गेमिट्स जो है, वो एसमान होते हैं, लेकिन दोनों मोटा यह याद रखेगा दोनों Motile होते हैं नो मोटाइल होते हैं, उगेमस तीसरे प्रकार का है, उगेमस विसम युगमकी इसमें fusion या युवन करने वाले gamits जो है युगमक है उसमें एक non-motile अर्था HL होता है इसमें आकार में बड़ा होता है जो की मादा युगमक होता है यानि मादा युगमक आकार में बड़ा और गतिहीन होता है जबकि नर युगमक आकार में छोटा और motile चलायमान होता है गतिसील होता है जैसे walbox और fucus इसका हम एक्जामपल यहाँ पर कोट कर सकते हैं इसका एक्जामपल हम यहाँ पर कोट कर सकते हैं तो यह हो गया हमारा sexual reproduction में isogamous, anisogamous और u-gamous samyugmaki, samyugmaki और visamyugmaki अब आपमें एक्जामपल देखें samyugmaki जो मैंने कहा आप देख सकते हैं यहाँ पर दो यugmaki बने दोनों समान है आकार आकरती में समान है दोनों में fusion हुआ और fusion होने के बाद zygote बना यानि दोनों यugmaki आकार आकरती में समान है isogamous samyugmaki कहा जाता है और यहाँ पर मैंने एक टाम आपको और बताई physiological anisogamy उसमें दोनों देखने में तो इसी प्रकार से समान होंगे लेकिन नर्युगmaki ज़्यादा active होगा हम देख के बता सकते हैं जो भागदोर ज़्यादा कर रहा है वो नर्युगmaki है ज्यादा तेजी से सल रहा है वो नर्युगmaki है तो यह physiological anisogamy कहा जाता है anisogamy anisogamy में एक युगmaki आकार में छोटा और एक युगmaki आकार में बड़ा होता है लेकिन दोनों चलाएमान होते हैं मोटाइल होते हैं नर्य छोटा होता है मादा युगmaki बड़ा होता है लेकिन दोनों गतिसील होते हैं दोनों गतिसील होते हैं और यही fusion करके जाइगोट का निर्मान कर लेते हैं fusion करके जाइगोट का निर्मान कर लेते हैं तो यह हो गई एसम युगमकी नर युगमक छोटा लेकिन गतिसील मादा युगमक बड़ा और वो भी गतिसील होता है यह एन आइसोगेमी कहा जाता है इसको एन आइसोगेमी कहते हैं तीसरे प्रकार का हमारा है उगेमस उगेमस उसमें नर युगमक छोटा और गतिसील होता है जिसे माइक्रो गेमिट कहते हैं और मादा युगमक बड़ा और गतिहीन होता है जिसे हम एक भी कहते हैं एक भी कहते हैं और ये दोनों fusion करते हैं और जाइगोट का निर्माड करते हैं जाइगोट का निर्माड करते हैं तो ये हमारा विसम युगमकी तो आज हमने reproduction में देखा जनन में देखा कि सेवाल जो है वो तीन परकार से तीनों method से जनन करते हैं है yi guys general … अर्थाज वेजिटेटी vidéo रिप्रोदक्षं एसेक्शल रिप्रोदक्षं कोई भी एक्स्ट्रा नहीं बनती है प्लांट का दोभगों में तूट जाना या किसी उसके पार्ट का अलग होना और वो प्लांट फिर वो पार्ट नया प्लांट बना देता है यह काइक जनन कहलाता है उसके बाद एलेंगिक जनन में एलेंगिक बिजानू बनते हैं और ये बिजानू चल्ग हो सकते हैं, हल हो सकते हैं, मोटिव इत्ती वाले हो सकते हैं, काइनिर्स हो सकते हैं, एक जो स्पोर हो सकते हैं, एंडो स्पोर हो सकते हैं, कार्पो स्पोर भी हो सकते हैं, यह अलग अलग परकार के भी जाओं इन में बनते हैं और उसके बाद लेंगिक जरन तीन परकार से आइसो गेमर्स, एनाइसो गेमर्स और उगेमर्स तो प्यारे विद्यारतियों, उमीद करता हूँ, कि आपको आज की एक लास समझ में आई, कोई समस्या हो, तो आप ग्रूप में सेर करें, और आप ज्यादा से ज्यादा जुड़े, अपने दोस्तों को भी जुड़ने के लिए बोले, फैजल, फैजल ने किया है, शुबास, आपका भी धन्यवाद, आपने दोस्तों को जुड़े, ज्यादा से ज्यादा टेंडेंस होगी, तो ही अच्छा रहेगा, और उतना ही हमें, आप सबको फाइदा होगा, मैं आपके साथ निकितान, ज्योती सुबास, रामशरूप, आप सभी का धन्यवाद, आप लोग क्ला इसको जोड़िये, चिंटू, आदित्य, निकिता, मोना, आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद कि आप जुड़ रहे हैं, कैमस, आपने लिखा है, आज किलियर दिख रहा था, ठैंक्यू, मैरा प्रियास यही रहता है, कि मैं और बेतर करूँ, आपका कुछने कुछ फाइ इसल, मैं यही प्रियास करता हूँ कि आपको ज्यादा से ज्यादा फाइदा हो, लेकिन चो अटेंडेंस है, वो कम है, हमारे ग्रूप में लगबग डेड़ से ज्यादा विद्यार थे जुड़े में हैं, लेकिन उपस्तिती आपकी 30 के आसपास ही रहती है, तो आप अपने को टेस्ट होगा, मंडे को हम टेस्ट लेंगे जो अभी तक पढ़ाया है, और दिक्षित शिहाग, आपका धन्यवाद, आप निकलास ली, और भी बहुत से ज्यार थिसमें जुड़े हैं, आप सभी का आप इस वीडियो को लाइक जरूर कर दें, और फिर हम साथ आएंगे, अपने दोस्तों को जरूर मोटिवेट करना, इस अभी ठैंक्स आपका, बहुत बहुत धन्यवाद आपका सबका, क्या आप जुड़े हैं, इसको तयार करने में टाइम लगता है, इसलिए आप ज्यादा से ज्यादा पढ़ें, फाइदा आपका ही होगा, बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का,